दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel fish farming पर। आज हम एक बार फिर एक बेहतरीन वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं। वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है, आप लोग लाइक कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, इसके लिए हम धन्यवाद देना चाहते हैं आपको। इसी तरह से स्नेह बनाए रखें, वीडियो पर बने रहें, संपूर्ण वीडियो देखें। और एक बार फिर कहते हैं, जो बंधु अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं fish farming YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके फ़ायदा उठा सकते हैं दोस्तों। अधिक से अधिक मात्रा में लोग, अधिक से अधिक लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाभ उठावें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों वह है, हम एक एकड़ का अगर तालाब है या कितने भी बड़ा तालाब है दोस्तों, उसमें हम कितना डेंसिटी रखें और हम हम लोगों को कितना मछली पालना चाहिए, एक तालाब में हमको कितने तरह का मछली पालना चाहिए, इसी विषय में हम आज चर्चा करने जा रहे हैं। बहुत सारे लोग तीन तरह की मछली पालते हैं, बहुत बहुत सारे लोग चार तरह की मछली पालते हैं, बहुत सारे लोग पांच तरह की पालते हैं और बहुत सारे लोग छः तरह की पालते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं मित्रों जो चाहते हैं कि मेरे तालाब में एक ही तरह का मछली पालें। तो इन्हीं सारी बातों पर हम जानकारी देंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में। तो चलिए हम आरंभ करते हैं। उससे पहले हम सारा आपको बताएं, उससे पहले दो चीज़ आपको हम बताना चाहते हैं कि किसी भी मछली, कोई भी मछली का भी आप पालन करते हैं तो अगर सेम ईयर में आपको हार्वेस्टिंग लेना है, जिस साल आप बीज डालते हैं उसी साल अगर हार्वेस्टिंग लेना है आपको, तो कृपया ईयरलिंग बच्चा स्टॉक करें अपने तालाब में, छोटा बच्चा स्टॉक नहीं करें। और जब भी अपने तालाब में बच्चा डालें वह मॉर्निंग आवर में डालें, शाम में नहीं डालें दोस्तों। अब हम बात करते हैं, आप अपने तालाब में अगर तीन मछली का पालन करना चाहते हैं, आईएमसी का पालन करना चाहते हैं जिसमें कतला, रोहू, मृगल, तो यह कितना कितना पालना चाहिए उसकी हम पहले जानकारी दे देते हैं। तो तीस परसेंट आपको कतला मछली का बीज डालना चाहिए, तीस परसेंट मृगल मछली का बीज डालना चाहिए यानी नयन मछली का। उसके बाद चालीस परसेंट रोहू मछली का बीज डालना चाहिए आपको अपने तालाब में, यानी ऊपरी तली वाले के लिए तीस परसेंट, बीच वाले के लिए चालीस परसेंट और निचली तली के लिए तीस परसेंट। अगर आप चार तरह की मछली पालना चाहते हैं अपने तालाब में तो उस पोजीशन में तीस परसेंट आप कतला का बीज डालें, चालीस परसेंट रोहू का डालें और मृगल का सिर्फ दस परसेंट डालें और कॉमन कार्प का बीस परसेंट डालें। एक बार फिर हम दोहरा देते हैं, कतला तीस परसेंट, रोहू चालीस परसेंट, मृगल दस परसेंट और कॉमन कार्प बीस परसेंट। अगर आपकी इच्छा है कि हम अपने तालाब में पांच तरह की मछली का पालन करें जिसमें आईएमसी और विदेशी कार्प का भी पालन करें, उस पोजीशन में दोस्तों आप कतला तीस परसेंट डालें, दस परसेंट ही सिल्वर कार्प डालें, इसमें बढ़ोतरी नहीं करेंगे।
लेकिन कई वीडियो में हम बताए हुए हैं, मेरा जो इच्छा रहता है वह कि सिर्फ आप ऊपरी तली के लिए कतला का ही पालन करें, सिल्वर कार्प बिग हेड का पालन नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा है। फिर भी जो पहले से नियम बना हुआ है उसके अनुसार आप कतला तीस परसेंट, सिल्वर कार्प दस परसेंट, रोहू तीस परसेंट, मृगल दस परसेंट और कॉमन कार्प बीस परसेंट पालन करें। इस तरह से आप अपने तालाब में पाँच तरह की मछलियों का पालन बड़े ही आराम से कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको छः तरह की मछलियाँ पालना है अपने तालाब में तो कौन सी मछली का पालन कितना करें, इस पर भी हम कुछ चर्चा कर लेते हैं। जैसे बहुत सारे लोग तीन तरह की मछली आईएमसी का पालन करते हैं, बहुत सारे लोग छः तरह की मछलियों का पालन करते हैं, आईएमसी के साथ साथ विदेशी कार्प मछलियों का भी पालन करते हैं। तो उस, उस पोजीशन में हम आपको बता देते हैं कि कतला का पालन आप पच्चीस परसेंट करें, सिल्वर कार्प का पालन दस परसेंट करें, रोहू का पालन पच्चीस परसेंट करें, ग्रास कार्प आप अपने तालाब में दस परसेंट रखें, मृगल का बीज स्टॉक करें दस परसेंट, कॉमन कार्प का बीज स्टॉक करें बीस परसेंट। दोस्तों एक बार फिर हम दोहरा देते हैं, कतला twenty five percent, silver ten percent, rohu twenty five percent, grass ten percent, mrigal यानी नैनी टेन परसेंट, कॉमन ट्वेंटी परसेंट। इस तरह से आपका हंड्रेड परसेंट हो जा रहा है। और लास्ट में हम एक बात आपसे कहेंगे कि आप ये जो नियम है पालन करने का, इस तरह से हम आपको नियम बता दिए हैं। इस नियम के अनुसार आप पालन करेंगे, अच्छा ग्रोथ होगा। और आपको यह देखना है कि बहुत सारे लोग पूरे देश से नहीं विदेश से भी इस वीडियो को देखते हैं। हमारी वीडियो पाकिस्तान में भी देखी जाती है, नेपाल में भी देखी जाती है, सऊदी अरेबिया में भी देखी जाती है। दोस्तों हम कहना ये चाह रहे हैं कि जहाँ पे जिस मछली का डिमांड बहुत अच्छा है और जहाँ पे जिस मछली का रेट बहुत ज़्यादा अच्छा है, उस मछली का ही आप पालन करें। ऐसा नहीं है कि हम बता दिए कि आपको कॉमन का भी पालन करना है, रेहू का भी पालन करना है, मृगल का भी पालन करना है, तो वैसा आपको बात नहीं मानना है। परसेंटेज उस तरह से आपको रखना है, लेकिन आपको पालन आपके मार्केट के डिमांड के अनुसार ही, जहां आपको ज़्यादा अच्छा रेट मिलता है, आपके शहर में जिस मछली का रेट अधिक है उस मछली का पालन करें, और जिसका डिमांड ज़्यादा है उस मछली का आप पालन करें। दोस्तों धन्यवाद।